बहुत बड़ा पेनल्टी पड़ता है। स्टॉक्स जो है ऑक्शन मार्केट से ख़रीद के उस बंदे को देने पड़ते हैं जिस बंदे ने स्टॉक बाय करने हैं, उस बंदे को ऑक्शन मार्केट से खरीद के देने, ऑक्शन में स्टॉक्स महंगे मिलते हैं, वजह से उनको बहुत बड़ा लॉस, अप्रॉक्स 10 लाख का लॉस पड़ रहा था। हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth पे। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा एजुकेशन से भरा हुआ है, बहुत एजुकेशनल वीडियो है ये। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और है भी छोटा सा। इस वीडियो को बनाने का मकसद है आपके पैसों को बचाना और आपको चीज़ें समझानी। देखिए ऑप्शंस में बहुत सारे लोग ट्रेड कर रहे हैं, चाहे वो स्टॉक्स के ऑप्शन हो, चाहे बैंक निफ्टी निफ्टी के हो, बट उसके मैकेनिज्म से वाकिफ़ नहीं है। अभी आज अगर हम देखेंगे तो आज का जो डेट है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून है और एक्सपायरी थर्टी जून की है, तीस जून की एक्सपायरी है और ये मंथली एक्सपायरी है। सारे स्टॉक्स एक्सपायर होने वाले हैं। बहुत सारे लोगों के मेरे को कमेंट्स आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं, सर स्टॉक के ऑप्शन में ट्रेड नहीं कर पा रहा हूँ, बाय नहीं हो रहा है, ये क्या है, Delivery Settlement हो रहा है, Delivery Settlement पीरियड शुरू हो गया है, है ना, टेंडर पीरियड शुरू हो गया है, कोई ब्रोकर बता रहा है, तो क्या चीज़ें हैं ये, कैसे मतलब इन चीज़ों को समझा जाए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। पूरे वीडियो की तरफ चढ़ने से पहले ना एक आपसे डिस्कशन करते हैं। एक दिनेश जी थे और दिनेश नाम के हैं एक बंदे, और उन्होंने उनको एक्चुअल में उन्होंने ट्रेड किया था Hindalco के 450 के पुट में। काफ़ी टाइम पहले की बात है, अप्रॉक्स अप्रॉक्स सात आठ महीने पहले, तकरीबन तकरीबन सात आठ महीने पहले की बात है। उन भाई साहब ने साढ़े चार सौ रुपये का Hindalco का पुट लिया था, जिसकी वैल्यू अप्रॉक्स अप्रॉक्स थर्टी एट पैसे थी, थर्टी एट पैसे का। और उनका क्वांटिटी जो था वो था फोर्टी फाइव थाउजेंड क्वांटिटी, पैंतालीस हजार क्वांटिटी फॉर थर्टी एट पैसे का। अगर हम देखेंगे अप्रॉक्स अप्रॉक्स उनका जो मार्जिन लगा था वो सोलह सत्रह हजार रुपये लगा था। उनको ये था कि ये अड़तीस पैसे वाला ऑप्शन अगर बीस पैसे भी बढ़ जाता है तो मुझे नौ हजार रुपये का नाइन के का प्रॉफिट हो जाएगा, और इस वजह से उन्होंने ओ टी एम ऑप्शंस खरीद लिए। बट होता, होता क्या है, उन्होंने एक्सपायरी वाले दिन तक उसको होल्ड किया। एक्सपायरी के दिन एकदम से Hindalco में एक बड़ा मूव आया और वो ऑप्शन जो है एट द मनी से थोड़ा सा स्लाइडली इन द मनी में शिफ्ट हो गया और ई लिक्विडिटी की वजह से लिक्विड नहीं था वो काउंटर, उसके वजह से वो उस ऑप्शन को सेल नहीं कर पाए। होता क्या है, अब मैकेनिज्म समझिए बड़े ध्यान से। जब भी हमारा स्टॉक का ऑप्शन कोई भी इन द मनी में चला जाता है तो हमें डिलीवरी देनी या डिलीवरी लेनी पड़ती है। अब पुट का मतलब क्या होता है, उन भाई साहब ने पुट परचेज किया था। पुट का मतलब क्या है, हम किसी स्टॉक को सेल कर रहे हैं, जबकि उनके पास वो स्टॉक्स नहीं थे। जो बायर था, जो पुट को, उन्होंने अगर पुट को बाय किया था तो किसी ने पुट को सेल भी किया था। जो पुट सेलर था उस, वो क्यों पुट को सेल किया था, उसको स्टॉक्स चाहिए थे, है ना, उसको स्टॉक्स चाहिए थे और इनके पास स्टॉक्स है नहीं। तो यहाँ पे बहुत बड़ा पेनल्टी पड़ता है। स्टॉक्स जो है ऑक्शन मार्केट से खरीद के उस बंदे को देने पड़ते हैं, जिस बंदे ने स्टॉक बाय करने हैं उस बंदे को ऑक्शन मार्केट से खरीद के देने। ऑक्शन में स्टॉक्स महंगे मिलते हैं और फिर उसके वजह से मार्केट प्राइस में फिर लेके उठा के ऑक्शन में भरना पड़ता। तो यहाँ पे अब हल क्या देखिए, अब इतना ज़्यादा इसको मैं डिस्क्राइब करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ब्रोकर्स ने अब बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्शन लगा दी है, बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन ब्रोकर्स ने लगाई है, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं। अब होता क्या है, जब भी आपको ऐसा सिनेरियो, जब भी आपको एक्सपायरी के नियर आता हुआ दिखेगा ना, तो स्टॉक्स के ऑप्शन में चार दिन पहले से ही ट्रेडिंग करना वो लोग बंद करवा देते हैं। बहुत सारे ब्रोकर तो चार दिन पहले से बिल्कुल भी नहीं करने देते और बहुत सारे लोग करने देते हैं नॉर्मल में, बट मार्जिन ज़्यादा चार्ज करते हैं। अगर आप डिलीवरीज में उठाओगे तो आपको मार्जिन थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। उन्होंने रूल क्या बना दिया है, आपके पास चार दिन है, चार दिन में पर डे आपको 25% करके मार्जिन पे करना पड़ेगा। मतलब किस चीज़ का मार्जिन, मान लीजिए एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए आप एक कॉल बायर हो, हम्म, या आप एक पुट बायर हो, एक पुट बायर हो आप। अब एक पुट बायर को, पुट बायर को कितने पैसे देने पड़ेंगे, जितना प्रीमियम उतना ही देना पड़ेगा। लेकिन जब वो डिलीवरी छोड़ेगा तो उसको क्या होगा, एक बार पूरा मार्जिन पे करना पड़ेगा। तो पूरे लॉट का जितना वैल्यू होगा, पूरे के पूरे क्वांटिटी का जितना वैल्यू होगा, उसको उतने पैसे लगेंगे। तो वो चार हिस्सों में ब्रोकर चार्ज करने लगता है। अगर आपके पास फंड नहीं है तो आपका माल काट देता है, मतलब ब्रोकर आपका ब्रोकर आपको डिफॉल्ट नहीं होने देता है। बेसिकली ब्रोकर की ये जिम्मेदारी है। आरएमएस सर्विस अब बहुत स्ट्रॉन्ग कर दिया गया है। तो अभी आपको इससे क्या समझ में आ रहा है, आपको इससे समझ में आ रहा है कि भैया जब भी एक्सपायरी के नियर चला जाएगा ऑप्शन, एक्सपायरी नज़दीक आ जाएगी, तो हम स्टॉक्स के उस ऑप्शन में ट्रेड नहीं करेंगे, स्टॉक के अगले महीने में हम चले जाएंगे। नेक्स्ट मंथ में आप ट्रेड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट करंट मंथ में आप ट्रेड मत कीजिए। ये तो हो गया स्टॉक्स के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे सर फिर वो जो जीरो हीरो हम करते हैं निफ्टी में, बैंक निफ्टी में, उसका क्या? वो भी अगर इन द मनी चल गया तो पेनल्टी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिग नो। क्यों? उसके पीछे का लॉजिक क्या है? उसके पीछे का लॉजिक ये है कि क्या निफ्टी या बैंक निफ्टी का कोई अंडरलाइन शेयर है?
डिलीवरी किसकी करवाओगे? उसका कोई तो कैश मार्केट है ही नहीं, वो तो सिर्फ फ्यूचर्स ट्रेड हो रहे हैं, उसके कैश में ट्रेडिंग नहीं होती है। तो जिसका कैश है, जिसका अंडरलाइन एसेट है, सिर्फ और सिर्फ उस पर ही डिलीवरी लगेगी। इनमें कोई डिलीवरी मैकेनिज्म नहीं है। क्रूड ऑयल में कोई डिलीवरी मैकेनिज्म नहीं है। क्रूड ऑयल में आपको क्या देंगे वो? आपके घर तेल के टैंकर्स भेजेंगे? नहीं। नेचुरल गैस में क्या देंगे? गैस के टैंकर्स भेजेंगे? नहीं। लेकिन गोल्ड में मैकेनिज्म है, सोना आपको दे सकते हैं, चांदी दे सकते हैं, है ना, जिंक, कॉपर, लेड कमोडिटीज़ में है। सेम स्टॉक्स में भी वैसे ही है। स्टॉक्स के जिनके कैश ट्रेड हो रहे हैं, और सभी स्टॉक्स के आपको पता है कैश ट्रेड हो रहे हैं, तो उस वहाँ पे आपको डिलीवरी देनी या डिलीवरी लेनी पड़ती है। यार जो ये ऑप्शंस है ना, ये ऑप्शंस को क्यों बनाया गया था, ये हम स्पेकुलेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं, बट इसको बेसिकली अलग नियम के लिए बनाया गया है। जिस तरह से आप किसी ज़मीन को खरीदने जाते हैं, बट आप इंस्टेंट 20 लाख, 25 लाख या 1 करोड़ का ज़मीन नहीं खरीदते हो, एक छोटा सा बयाना देके ज़मीन को रोक देते हो कि भाई जब मैं पूरा पैसा दूंगा ये ज़मीन तब मेरे नाम करना, अभी ये एक एग्रीमेंट साइन करवा ले मेरे नाम ज़मीन कि मैं खरीदूंगा, इस फला फला डेट को मैं पूरा पैसा देके ज़मीन ले लूंगा तेरे से। हुँ? तो एग्जैक्टली बायर ऑन सेलर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है, वही ऑप्शन ट्रेडिंग है। ये ऑप्शन ट्रेडिंग उस लिए था, बट यहाँ पे स्पेकुलेशन, प्रीमियम्स की स्पेकुलेशन शुरू हो गई है और प्रीमियम्स में लोग ट्रेड करने लग गए, राइट। तो ये सिनेरियोज है, अभी आपको ध्यान रखना है, स्टॉक्स के ऑप्शन में अवॉइड करना है। जब नियर टू एक्सपायरी होगा 2 3 4 दिन, वैसे भी आपका ब्रोकर आपको करने नहीं देगा। अगर नहीं करने देगा तो जिद्दोजहद मत करना, जबरदस्ती मत करना, आपका ब्रोकर आपका भला चाहता है, दैट्स वाई वो आपको ट्रेड करने नहीं दे रहा है, राइट। होप करता हूँ इस वीडियो से आपने बहुत सारी लर्निंग ली है, आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank you guys, thanks for watching this video. पड़ता है काफ़ी ज़्यादा इसमें झमेला है, जिसकी वजह से उनको बहुत बड़ा लॉस, अप्रॉक्स 10 लाख का लॉस पड़ रहा था।